मुताबिक एस्ट्राजेनेका पर आरोप है कि उनकी वैक्सीन से कई लोगों की मौत हुई। वहीं कई अन्य गंभीर बीमारियों का सामना भी करना पड़ा है। एस्ट्राजेनेका के तहत वैक्सीन को भारत में कोविशील्ड के नाम से बेचा गया। हार्ट अटैक में जमा किए गए दस्तावेजों में कंपनी ने स्वीकार किया कि उनकी कोरोना वैक्सीन से थ्रोम्बोसिस थ्रोम्बोसाइटोपिनिया सिंड्रोम यानी TTS हो सकता है। इस बीमारी से शरीर में खून के थक्के जम जाते हैं और प्लेटलेट्स की संख्या गिर जाती है। इसकी वजह से हार्ट अटैक, स्ट्रोक का खतरा होता है। कंपनी के खिलाफ हार्ट अटैक में इक्यावन मामले में मुकदमा चल रहा है। पीड़ितों ने एस्ट्राजेनेका से करीब 1000 करोड़ का हर्जाना भी मांगा है। ब्रिटेन में जेमी स्टॉक नाम के एक शख्स ने एस्ट्राजेनेका कंपनी के खिलाफ कोर्ट में मामला दायर किया। उनका कहना है कि एस्ट्राजेनेका वैक्सीन का इंजेक्शन लगने के बाद वो ब्रेन डैमेज के शिकार हुए हैं। उनकी तरह कई अन्य परिवारों ने भी वैक्सीन के साइड इफेक्ट्स को लेकर कोर्ट में शिकायत दर्ज करवाई है। उनका कहना है कि इस वैक्सीन को लगवाने के लिए उन्हें कई शारीरिक परेशानियों का सामना करना पड़ा है। परिवार अब वैक्सीन को लेकर हुई परेशानी के लिए मुआवजे की मांग कर रहे हैं। अब सुरक्षा कारणों की वजह से ही एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड वैक्सीन को यूके में अनअवेलेबल कर दिया गया है। साथ ही इस कंपनी ने इस वैक्सीन से होने वाले दुर्लभ साइड इफेक्ट्स को भी स्वीकार किया, तो मामला फिलहाल कोर्ट में विचाराधीन है। अगर याचिकाकर्ताओं का दावा स्वीकार कर लेता है कोर्ट।